भारतीय रक्षा स्टार्टअप सागर डिफेंस ने देश का पहला ड्रोन बनाकर तैयार कर दिया है, जो एक इंसान को लेकर उड़ सकता है। इंसान को सिर्फ इसमें बैठना होगा, इसके अलावा उसे कुछ भी नहीं करना है। उसे ड्रोन एक जगह से दूसरी जगह ले जाएगा। इसे रिमोटली ऑपरेट किया जाता है। सागर डिफेंस के संस्थापक और सी ई ओ निकुंज पराशर ने बताया कि हमने अपने ड्रोन के परफॉर्मेंस को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को दिखाया। यह देश का पहला इलेक्ट्रॉनिक ह्यूमन कैरिंग प्लेटफॉर्म है। फिलहाल यह जमीन से दो मीटर ऊपर तक उड़ सकता है। निकुंज पराशर ने कहा कि हमने इसे भारतीय नौसेना के लिए बनाया है ताकि सामानों का परिवहन आसानी से हो सके। इस ड्रोन का नाम वरुण है। इसमें चार ऑटो पायलट मोड हैं जो इसे लगातार उड़ने की क्षमता देते हैं। अगर इसके कुछ रोटर खराब भी हो जाएं तब भी जमीन पर इसका ट्रायल हो चुका है। हम अगले तीन महीने में इसका समुद्री ट्रायल करेंगे। फिलहाल जो टेस्ट चल रहे हैं उनमें इस बात की पुष्टि हो चुकी है कि इस ड्रोन की मदद से एक जहाज से दूसरे जहाज तक इसमें सामान रखकर पहुंचाया जा सकता है या फिर किसी मरीज को अस्पताल पहुंचाया जा सकता है। इसकी रेंज पच्चीस किलोमीटर है। यह एक सौ तीस किलोग्राम वजन का पेलोड उठाकर एक जगह से दूसरी जगह भी जा सकता है। इसकी उड़ान की समय सीमा पच्चीस से तैंतीस मिनट है। सागर डिफेंस को यह प्रोजेक्ट नौसेना की तरफ से मिला था। कंपनी से कहा गया था कि आप इस प्रोजेक्ट को डेढ़ साल में पूरा करिए। ब्यूरो रिपोर्ट, Delhi Samachar.